केंदर सरकार द्वारा मंडी के बाहर ही व्यापारियों द्वारा किसान की फसल खरीदने का एक अध्यादेश लाया गया है इसमें मंडी कर्मचारियों का अस्तित्व खत्रे में आ गया है इसको लेकर स्थानी क्रिशी उपज मंडी प्रांगण में जिले के मंडी करमचारियों ने सरकार पर हला बोलते हुए विरोध जता है दरसल समस्त मंडी करमचारियों द्वारा मॉडल एक्ट के विरोध में मॉडल एक्ट हटाव मंडी बच्चाव के जमकर नारी लगाए गए संवर्धन सरेली करण अध्यादेश 2020 के विरोध स्वरूप करमचारियों ने बढ़वानी कलेक्टरेट पहुचकर यापन दिया इसके पूर्ट सभी बढ़वानी क्रिशिय उपज मंडी में एकत्रित हुए और नवीन मॉडल एक्ट का जमकर विरोध किया मंडी करमचारी नवीन मॉडल एक्ट को निरस्कना चाहते हैं करमचारियों का कहना है कि इस एक्ट में मंडी के बाहर सामान विक्रय होगा जिसे मंडी की आवग बंध होगी और करमचारियों को वेतन देने में दिक्कत होगी या पारी किसान के साथ धोकाधड़ी कर सकते है वर्तमान में विक्रे का पूरा काम मंडी में होता है जिसके जवाबदारी मंडी करमचारियों के रहती है मंडी के बाहर माल बिखने लगेगा तो मंडी के अंदर वैपारी क्यों लाएगा और मंडी के लिए नहीं है और इसमें मतलब किसान को लाब नहीं है और जो अगर किसान मंडी के बाहर माल बेजता है तो मतलब नुक्सान होना है और मंडी के अंदर अगर लाता है तो सही तो सही बुक्तान को मिलेगा और इसमें अगर मंडी की आई और आवक में कमी होगी तो इसे हमारे कर्मचारियों को भी नुक्सान के और उनके वेतल बंदे वगेरा सब अथी ग्रूप से कर्मचारी बहुत परिशान होगा मंडी कर्मचारियों ने चीतामनी दी है कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो इतकी सारी को वो सभी विधान सबब भुपाल का घिराब करेंगे विर रपोर्ट कमरबान नियूज बढ़वानी